सुबह उठकर खाली पेट भिगी हुई Anjeer लेने से आप आसानी से वेट लूज कर सकते हैं। आज इस वीडियो में मैं बताने वाली हूँ कि वो कौन से रीजंस हैं जिनकी वजह से Anjeer weight loss को प्रमोट करती है। साथ में Anjeer के और भी बहुत सारे फायदों के बारे में हम जानेंगे। ये भी डिस्कस करेंगे कि Anjeer खाने वक्त किन बातों का ख्याल रखना ज़रूरी है और Anjeer को खाने के बेस्ट तरीके क्या हो सकते हैं। इसलिए पूरी वीडियो को एंड तक ध्यान से ज़रूर देखना। नमस्ते एवरीवन, मेरा नाम गुंजन है और मैं IAMWOW health and fitness company की फाउंडर हूँ। इन वीडियोस के थ्रू मेरी कोशिश है कि मैं आपकी हेल्थ को पहले से बेहतर बनाने में आपकी मदद कर सकूँ। इस चैनल को सब्सक्राइब करके आप मेरे साथ जुड़े रह सकते हैं। आज बात करते हैं Anjeer की, जिसे इंग्लिश में Figs भी कहते हैं। अलग-अलग भाषाओं में इसके अलग-अलग नाम हैं। एक मीठा फ्रूट होने के बावजूद Anjeer आपको वेट लूज करने में हेल्प कर सकती है, क्योंकि इसके अंदर बहुत ही अच्छे अमाउंट में फाइबर प्रेजेंट होता है। और जैसा कि आप जानते हैं कि वेट लूज करने के लिए सबसे बड़ा सीक्रेट है पोर्शन कंट्रोल करना, मतलब कि भूख से थोड़ा कम खाना। सो Anjeer का ये फाइबर हमारी डाइट में बल्क ऐड करता है, जिससे देर तक फुलनेस की फीलिंग रहती है और कैलोरी इंटेक कम हो जाता है। इससे हमारी ओवर ईटिंग भी प्रिवेंट होती है। इसलिए ये छोटी सी Anjeer हमें पोर्शन कंट्रोल करने में बहुत ज़्यादा मदद करती है। नाउ ऑल्दो Anjeer खाने में बहुत ही मीठी होती है, पर इतनी नेचुरल मिठास होने के बाद भी Anjeer में बाकी सब मीठी चीज़ों के कंपैरेटिवली स्लाइटली कम कैलोरीज होती हैं। इस टेबल में आप देख सकते हैं कि 100 ग्राम शुगर में 387 कैलोरीज होती हैं। बाकी के शुगर ऑल्टरनेटिव्स में भी लगभग 300 के अराउंड कैलोरीज होती हैं और ड्राइड Anjeer में 250 कैलोरीज होती हैं। फ्रेश Anjeer में सिर्फ 50 कैलोरीज होती हैं। इसलिए अगर आप वेट मैनेज करना चाहते हैं तो स्वीटनेस के लिए शुगर की जगह आप Anjeer को भी यूज़ कर सकते हैं। अब कितनी Anjeer खानी चाहिए और इसे लेने का बेस्ट तरीका क्या है वो हम थोड़ी देर में जानेंगे। अभी हम अगले पॉइंट पे चलते हैं। कुछ लोग वेट लूज करने के लिए सारा फोकस सिर्फ कैलोरीज पे करते हैं और तभी उन्हें ठीक से रिजल्ट्स नहीं मिलते। सिर्फ कम कैलोरीज लेना इंपॉर्टेंट नहीं होता, सही कैलोरीज लेना भी ज़रूरी है। गुड क्वालिटी कैलोरीज यानी कि जो हमें न्यूट्रिशियस फूड से मिलती है वो हमारे ओवरऑल वेल बीइंग को बेहतर बनाती है, जिससे हमारे सभी ऑर्गन्स अच्छे से काम करते हैं। बहुत से विटामिन्स, मिनरल्स और एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं जो हमारी हेल्थ के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं और ऐसे बहुत से न्यूट्रिएंट्स Anjeer के अंदर प्रेजेंट होते हैं। ये ना ही सिर्फ हमारे हार्मोन्स को बैलेंस करते हैं बल्कि वेट को मेंटेन करने में भी हमारी काफ़ी मदद करते हैं। एंड do you know, इतने सारे न्यूट्रिएंट्स की वजह से ही ओलंपिक्स प्लेयर्स को भी Anjeer खिलाई जाती थी। आगे बढ़ने से पहले आप में से शायद कुछ लोग जानते होंगे कि पहले मेरा खुद का वेट काफ़ी ज़्यादा था, जिसकी वजह से मुझे बहुत से हेल्थ इश्यूज रहते थे। एक अच्छी डाइट और लाइफस्टाइल से मैंने तीन महीने के अंदर अंदर लगभग 20 किलो वेट लूज़ किया, जिससे ना ही सिर्फ मेरी ओवरऑल हेल्थ इंप्रूव हुई बल्कि मुझ में बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंस भी आया।
अपनी फिटनेस जर्नी को पूरा करने के बाद मैंने IAMWOW के नाम से एक प्रोग्राम लॉन्च किया और इस प्रोग्राम में मेरे डाइटिशियंस आपकी चॉइसेस के हिसाब से कस्टमाइज्ड मील प्लान बनाकर आपके हेल्थ गोल्स को पूरा करने में आपकी मदद करते हैं। हर हफ्ते वीडियो कॉल्स पे आपके साथ कनेक्ट करते हैं और आपके सभी क्वेश्चंस के आंसर्स देते हैं, आपकी प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने की पूरी कोशिश करते हैं। हज़ारों लोग इस प्रोग्राम का बेनिफिट ले पा रहे हैं। सो अगर आप भी IAMWOW community का पार्ट बनना चाहें तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करके आप इस प्रोग्राम की बाकी सारी डिटेल्स जान सकते हैं। I hope to see you inside the program. All the best. चलिए अब चलते हैं अगले पॉइंट पे और जानते हैं कि कैसे Figs यानी कि Anjeer weight loss में हेल्प करती है। जिन लोगों को constipation का इशू रहता है वो Figs लेना स्टार्ट कर सकते हैं। 150 लोगों में की गई इस रिसर्च ने प्रूव किया कि Anjeer में पाए जाने वाला फाइबर हमारी डाइजेशन को बेहतर बनाने में मदद करता है, बोवल मूवमेंट को प्रमोट करता है और constipation को दूर करता है। आयुर्वेद में भी कहा गया है कि सुबह 2 से 3 भिगोए हुए Anjeer खाने से पेट अच्छे से साफ होता है। Anjeer में प्रीबायोटिक प्रॉपर्टीज़ होती हैं जो कि गुड गट बैक्टीरिया को प्रमोट करती हैं और स्टमक रिलेटेड इश्यूज़ को दूर करती हैं। इन सभी बेनिफिट्स के अलावा Anjeer में पोटेशियम होता है जिसे हाई ब्लड प्रेशर कंट्रोल करने में मदद मिलती है। इसमें कैल्शियम भी बहुत अच्छे अमाउंट में होता है जिससे बोन स्ट्रांग बनती हैं। इसमें एंटीऑक्सीडेंट्स और vitamin C, vitamin E, vitamin A होता है जिससे प्री मैच्योर एजिंग प्रिवेंट होती है। Anjeer के अंदर आयरन, जिंक, मैंगनीज और मैग्नीशियम भी होता है जिससे हार्मोन्स को बैलेंस करने में मदद मिलती है और सेक्सुअल हेल्थ इंप्रूव होती है। Anjeer हमारे एयर पैसेज को क्लियर करके रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम्स को भी दूर करती है। इतने ढेर सारे फायदे, इसीलिए बाइबल में Anjeer को फ्रूट ऑफ हेवन भी कहा गया है। चलिए अब जानते हैं कि आप एक दिन में कितनी Anjeer ले सकते हैं और Anjeer को खाने का बेस्ट तरीका क्या है। सो, हम यूजुअली ड्राइड Anjeer खाते हैं जिसमें फ्रेश Anjeer के कंपैरेटिवली ज़्यादा कैलोरीज होती हैं, इसलिए एक दिन में 2 या 3 से ज़्यादा ड्राइड Anjeer ना खाएं। और जिन लोगों को हाई ब्लड शुगर का इशू है या फिर लिवर या डाइजेशन से जुड़ी प्रॉब्लम्स हैं तो वो Anjeer को केयरफुली खाएं, ज़्यादा पोर्शन में लेना उसे अवॉइड करें। Anjeer को आप ओवरनाइट पानी में सोक करने के बाद ही खाएं। ऐसा करने से इसे डाइजेस्ट करना इजी हो जाता है, इसके nutrients हमारी बॉडी के अंदर अच्छे से एब्जॉर्ब हो पाते हैं और इसके अंदर का ग्लूकोज धीरे धीरे बॉडी में एब्जॉर्ब होता है, मतलब कि शुगर रश नहीं होता। आप इसे खाली पेट ले सकते हैं, चाहे तो इसके पानी को डिस्कार्ड करने की जगह आप उसे भी पी सकते हैं। ये एंटी एजिंग में हेल्प करता है। एक Anjeer को पीसेस में कट करके एक कप मिल्क के साथ बॉईल कर लीजिए और इसे सुबह अपने ब्रेकफास्ट के साथ ले लीजिए। You will have a super active day.
इसके अलावा आप Anjeer को ओट्स या फिर स्मूदीज़ में डाल के तो ले ही सकते हैं। जिस तरह आप चीनी की जगह कई बार गुड़ या फिर हनी यूज़ करते हैं, अब से फिग भी यूज़ करना स्टार्ट कीजिए और इसके न्यूट्रिएंट्स का भी फ़ायदा लीजिए। मैं उम्मीद करती हूँ कि ये वीडियो आपको काम की लगी होगी। इसे लाइक ज़रूर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। मिलते हैं अगली वीडियो में। टिल then fit रहो, हिट रहो।